तो यहाँ पे अगर HDFC bank जिसके नतीजे आए हैं उसको देखा जाए तो क्या अब ये कहा जा सकता है कि नतीजों से ये सैंडविच से बाहर निकल पाएगा, या सैंडविच मतलब ये 50 डे मूविंग एवरेज और ऊपर आपके 20 डे मूविंग एवरेज, कुछ दिनों से ये इसमें इन दोनों के बीच में फंस के सैंडविच बना रहा है, तो क्या नतीजों के बाद सोमवार को इस सैंडविच से बाहर निकलेगा या नहीं?
HDFC bank 1750 पे प्राइस कैप है, उसके पहले में इसको कंसोलिडेशन से ज़्यादा कुछ भी नहीं कहा जा सकता। मंडे का बिहेवियर भी बहुत ज़्यादा कुछ खास तो नहीं रहना चाहिए, कंसोलिडेशन में ही रहना चाहिए और 1700 के ऊपर क्लोज होना तो फिलहाल मुझे चैलेंज ही लग रहा है। तो इस रेंज में ही अभी टाइम पास करना चाहिए बैंक को और अराउंड 1600 अच्छा बेस भी बना हुआ है और थोड़ा सा नीचे जाए तो 15,670 के आसपास से 200 EMA शुरू हो जाता है। तो ये भी टाइम करेक्शन वाला ही रहेगा। मेनली पूरा स्ट्रक्चर टाइम करेक्शन का है और HDFC bank time correction के अलावा कर क्या रहा है, प्राइस में तो बहुत ज़्यादा करेक्शन हो नहीं रहा है। तो ये टाइम करेक्शन थोड़ा सा लंबा चल सकता है और मेरे हिसाब से फिर से as a portfolio stock lower level पे एक्यूमुलेशन का कैंडिडेट बन सकता है।
जी। और कोटक बैंक?
कोटक बैंक में सेम कहानी है। कोटक बैंक में से स्ट्रेंथ की कोई कमी नहीं थी, लेकिन कोटक बैंक में 1925 के ऊपर क्लोज चाहिए, उसके पहले में इसमें कोई फ्रेश मूवमेंट नहीं आने वाला है। और जहाँ पे लो है ना फ्राइडे का, उसके आसपास सपोर्ट भी है। Good support will be around 1820-25, वहाँ पे अच्छा सपोर्ट आएगा। और आप यही समझिए कि मेरे हिसाब से फिर कोटक बैंक अपना वही 1700 से 1900 वाला जो कंसोलिडेशन का रेंज है, इसमें अभी फ़िलहाल रहेगा, टाइम स्पेंड करेगा।
जी। लेकिन ओवरऑल इनके नतीजों को देखने के बाद प्राइवेट सेक्टर के जो बाकी बैंक हैं जिनके नतीजे अभी नहीं आए हैं, उनमें किस तरह का रिएक्शन आप देख सकते हैं?
ये ट्रेंड तो क्लियर है राजीव जी कि थोड़ा प्रेशर तो रहेगा और खासकर एसेट क्वालिटी पे प्रेशर कंटिन्यू करेगा। जितना छोटा बैंक एसेट क्वालिटी पे उतना ज़्यादा प्रेशर, वो इशू तो अब चलेगा ही चलेगा।
जी। लेकिन एसेट क्वालिटी पे प्रेशर कम से कम आपको HDFC या कोटक में तो नहीं दिख रहा ना, तो ये ट्रेंड फिर।
तो है ना, और थोड़ा सा तो है ही, मतलब जितना क्लीन है अब मे बी 0.02 0.03% जो बढ़ा नेट एनपीए लेवल पे, ये कम से कम आपको लास्ट दो क्वार्टर से ट्राजेक्टरी तो यही दे रहा है ना कि नेट एनपीए आपका थोड़ा बॉटम आउट हो चुका है, तो best of the days are gone. तो ये एक सेंटिमेंट नेगेटिव तो होगा ही, तो मुझे लगता है कि जितना ये बड़े बैंक तो खैर संभाल लेंगे क्योंकि इनके बैलेंस शीट की क्वालिटी ही बिल्कुल अलग है, लेकिन छोटे वाले पर तो असर ज़्यादा होगा।
जी, ओके। तो मतलब ये है कि अगर 0.39 से बढ़ के 0.41 हो गया तो बाजार इसे नेगेटिव महसूस करने लगेगा
एक ट्रेंड इंडिकेटर कहेंगे।
HDFC के लिए।
वैसे हाँ, वैसे 0.41% नेट एनपीए क्या ही बात करें, लेकिन फिर भी एक ट्रेंड तो रहेगा ना कि जब the best quality bank का नेट एनपीए लेवल अगर हिल रहा है तो फिर जो छोटे वाले बैंक हैं उनका क्या होगा। तो एक trend indicator, industry trend indicator तो HDFC, Kotak, SBI, ICICI, Axis, इससे कम से कम इंडस्ट्री का ट्रेंड तो ले ही सकते हैं। तो बड़े वालों की अगर हालत में थोड़ी प्रॉब्लम है तो छोटे वाले तो ज़्यादा प्रॉब्लम में आएंगे।
लेकिन फिर आगे रेट कट तो होगा ना, और रेट कट वाले सिनेरियो में एनपीए पे दबाव तो नहीं बनता है?
इसके लिए फेड को कोई समझाए भाई, क्या कर रहे हैं समझ नहीं आ रहा। वापस फिर से 4.18 पे।
नहीं, हमारे यहाँ आरबीआई, हमें तो उससे मतलब है जो आरबीआई करने वाला है। तो आरबीआई अभी नहीं, इस साल नहीं तो अगले साल कुछ तो रेट घटाएगा ही, कम से कम बढ़ने वाले सिनेरियो में तो हम नहीं ना है। तो उस सिनेरियो में जहाँ पे रेट कट, जहाँ पे दरें घटने ही वाली हैं, तो वहाँ पे एनपीए का दबाव आगे बढ़ कर के आएगा, ये तो संभावना कम लगती है।
नहीं, बढ़ने वाला नहीं है राजीव जी, प्रॉब्लम नहीं, ये प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम थोड़ा गवर्नमेंट्स के लिए अलग है, चाहे वो भारत की सरकार हो या यूएस की सरकार हो। बहुत लंबे समय से हाई कॉस्ट ऑफ डेट है और कोविड के बाद सबका डेट लेवल बढ़ा हुआ है, तो डेट सर्विसिंग की कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती जा रही है ना सबकी, और ये जितना लंबा चलेगा उतना गवर्नमेंट का बैलेंस शीट खराब करता रहेगा। तो प्रॉब्लम उधर है कि अच्छा सोचते अच्छा होते होते फिर से अच्छा नहीं हो पा रहा है, because 3.5 जाके यूएस 10 ईयर ट्रेजरी 4.1 4.2 ये सब रेंज जाने को हो गया है। हमारा वाला 10 ईयर बॉटम आउट होके लग रहा है कि 7 के तरफ भी बढ़ सकता है। तो ये एक इंडिकेशन ऐसा है कि फिर वो सेंटिमेंट नेगेटिव हो जाएगा और गवर्नमेंट के बैलेंस शीट के लिए अच्छा नहीं होगा। तो अब 6 महीने बाद होगा तो 6 महीने तक का कॉस्ट तो बेयर करना पड़ेगा ना गवर्नमेंट को डेट सर्विसिंग का, ये तो तकलीफ रहेगी। और हमारे यहाँ ज़्यादा तकलीफ ये रहेगी कि फरवरी में आ जाएगा आपके पास बजट, तो फिर वहाँ पे इश्यू होगा। इसलिए मामला ठीक है, रेट तो कट होना ही है, उसका कोई डिबेट करने की जरूरत ही नहीं है, रेट कट होना ही है, नहीं तो सब के सब पिटेंगे, डूबेंगे। लेकिन सवाल है कब, ये अब होते होते कब पे चला गया ना यूएस भाई साहब के कारण। तो ये मेन प्रॉब्लम वो है कि सर्टेनिटी को पूरे अनसर्टेनिटी में कन्वर्ट कर दिया है यूएस फेड ने।